हेलो फ्रेंड्स हमारे चैनल पर आपका स्वागत है हमारे चैनल से जुरे रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में ही बेल आइकन भी चलू दबा ताकि जब भी मैं को डिजाइन अप्लोड करूँ तो आप उस डिजाइन को मिस्स ना कर पाए तो दोस्त मैं कोशिस करूँगे कि डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दो तो दोस्तों यह गेट पर्दा बनके रेडी हो चुका है और मैंने कहा भी था बहुत जल्द पार्ट टू अप्लोड भी होगा तो देखिए इस टाइप का यह डिजाइन बना है आप हमें कमेंस में जरूर बताइएगा कि आपको यह मेरा वीडियो कैसा लगा और यह डिजाइन भी आपको मेरा कैसा लगा तो दोस्तों चलिए अब वीडियो स्टार्ट करते हैं कि यह डिजाइन कैसे बना है तो दोस्तों पार्ट वन में मैंने आपको ये भी बनाना बता दिया था तो और पट्टी बनाना भी मैंने आपको बता दिया है तो अगर आपने ये दोनों वीडियो नहीं देखा है तो आप मेरे चानल से जूरे रहें और मेरे चानल पर आप जाकर देख भी सकते हैं तो देखिए इस टाइप से मैंने बनाया है, देखिए इसमें मैंने पाइपिंग भी की है, तो ये पाइपिंग भी मैं करके इस वीडियो में आपको बताऊंगी, इस टाइप से आपको पाइपिंग करना है यहाँ पे, तो पहले मैं थोरा सा पट्टी आपको बना कर बता दे छिसार कोटे तो देखिन इस टाइब से में एक ही जगह से तेन चार बार लेना और यह से बढ़ लेना है गुली की तरह और फिर ज्तनी दूरी तक जाएगा उतनी दूरी गाद टाइब कि प्रआमें एक ही जग है नैंट2 तीं बार लेना है देखें इस type से हमें गुली की तरह लेना है और थोड़ी-थोड़ी दूरी पे इसे बांद देना है जेतने दूरी पर यह जा है उतने दूरी पर हमें इसी type से complete करना है तो हम पट्टी इस तरह से पुरा complete कर लेंगे हम इसके बाद हम ये भी बनाएंगे है हुए हमने अधा पूरा तयार कर ली है भी बस में थोड़ा सा आपको पैपिंगंग करके बताऊँगी कि Higher तो मैं थोड़ा सा करके आपको बता रहें आप सानी से यह Binary करना है चाहि栗ी हमें एक ही जगह से तीन बार लेनाँ सнийहों और इसे बन लेना और यह फिर जपनी दूरी पर जाएंगा उतनी के टाइट करके बन लेना इस तहरा के फिर फिर पूर से दो तेन बार लेंगे और इसे बन लेंगे और फिर उतनी ही दूरी पे जितनी दूरी तक ये टाइट हो जाए वहाँ पे हमें से बांध लेंगे फिर सेम वही प्रोसेस होगा तो इस तरह आप पाइपिंग कर लेंगे पटी का और ये जो भी तयार है इस भी का भी देखें इस तरह से तो देख सकते हैं इस टाइप से अब हमारा कम्प्लीट होने वाला है तो देखें इस टाइप से हमारा कम्प्लीट हो चुका है ये देखें तो अब हमारा ये पूरा पटी तयार हो चुका है और इसका भी भी टूटल तयार हो चुका है देखें इस तरह से रेडी हुआ है तो आप भी असाने से इस टाइप से आप भी तयार कर लेंगे और पटी तयार कर लेंगे और पैपिंग कर लेंगे तो यह आपका कम्प्लीट हो चुका है अब हम इसमें नेक्स स्टेप देखते हैं नेक्स स्टेप क्या है और इस टैप का पट्टी जो आप देख रहे हैं ये भी मैंने आपको बनाना बता दिया है तो चलिए इसका नेक्स स्टेप देखते है तो देखी मैंने इसका रेडी कर लिया है इस टाइप सब देख सकते हैं यह पट्टी है और यह भी है और इसमें मैंने देखी इस टाइप से दो, तीन, चार, पांच इस टाइप से पांच शेप भी मैंने बनाया है और इस टाइप से भी मैंने पूरा रेडी कर लिया दूसरा खंड भी और तीसरा खंड भी हमने रेडी कर लिया है तो अब हम चौथा खंड जो है जो है इसका वो रेडी कर के मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी तो यशे इंद तक जरूर देखेगा क्योंकि मैंने इसमें आपको step by step total बताया है तो आप आसानी से इसे बना भी लेंगे देख सकते हैं आप इस टाइप से यह ready हुआ है अब हम इसका एक खंड बनाना सीखेंगे उसी अगर आप वो सीख लेते हैं तो यह सारा खंड आप आसानी से बना लेंगे तो यहां से हमें start करना और इसी टाइप से हमें गुल्ली बनाना है जितना हमेने दस खंड में बनाया है तो आप भी दस खंड में बनाएंगे या फिर आप कम भी कर सकते हैं तो चले स्टार्ट करता है तो देखे सेम इस तरह से हमें लेना है आप देख सकते है तो यहां हमने प्लट लिया है अब हमें क्या करना है देखे फंदा पहले में बना लेना इस टैप से हम बना लेंगे और यहां बांध लेंगे कुरुस में ही उसके बात यहां से हमें स्टार्ट करना है तो यहां हम पहले कुरुस की मदद से बांध लेंगे देखे उसके एक बड़ा चैन लेंगे और एक छोटा और उसमें से छोटी साइज में ज्यादा लंबाई नहीं हमें छोटी सी गुली बनानी है इसमें मैंने छोटा छोटा गुली बनाया है तो आप अपने हिसाब से भी बना सकते हैं इसकी लंबाई आप अपने हिसाब से ज्यादा या कम भी रख सकते हैं, देखिए इस टाइप से हमें दो ही चैन लेना और जिस चैन से हम बांधें उसी चैन के अंदर से हमें दूसरा गुल्ली निकाल ला है देखिए इस टाइप से जो हम बांधेंगे गुल्ली उसी गुल्ली के अंदर से जो चैन होगा उसी चैन के अंदर से जैसे देखिए यह अभी हम बांध रहें और उसके गसा चैन लेंगे और जो इस चैन से हमने बानदा है उसी चैन के अंदर से हमें गुली निकालते हुए जाना है तो इसमें चैन बिल्कुल भी नहीं दिखेगा किस टैप से यह बनता हुआ जाएगा देख सकते हैं आप इस टैप से अब हमें क्या करना है इसकी लंबाई हमने रखनी है तो मैंने इसमें 42 चोटी-छोटी गुली बनाई है तो आप भी 42 चोटी-चोटी गुली बना लेंगे इस ट्याप से 42 बना लेंगे और फिर यहाँ लाकर हम इसे जोइन करेंगे तो दीखें इस तदर से हमने 42 बना लिया है इस टेप से आप भी 42 बना लेंगे तक पर 42 मैंने बनाया आप उसे कम भी रख सकते हैं इसकी लमबाई और इसे बराबर भाग में बाट लेना है और जहां से मैंने स्टार्ट किया था इसे वही पे लाके हमें से बांध लेना है इसके बाद हमें 5-6 या 7 चल लेना थोरी से दूरी पे मैंने जो पाइपिंग किया उसमें एक घर छोड़ कर दूसरे घर में जॉइन किया है तो देखिए हम इसे इस टाइप से थोरी से दूरी पे जैसे इसमें किया से उसे तरह से में इसमें करेंगे देखिए यहां भी हम इसे जॉइन कर लेंगे उसके बाद फिर हम यहां से गुल्ली बनाएंगे जैसे सेम हमने पहले बनाया तरह से बड़ा चैन करेंगे और एक गसा चैन करेंगे तसी तरह मैंने किया देखिए चैन किया थ्क लिएकना है देखिए से में इसमें बनाया था तो अब हम इसमें 2 घर घता के बनाएंगे जैसे इसमें 40 क्रेंगे इससी टाइप से हम 2-2 घर घता आते हुए बनाते जाएंगे तो उसे मैं उसी तरह लाकर यहां पर जोइन करेंगे जैसे देख लिए चैया हमने बना लिया है और इसमें मैंने 40 सी घर बनाया है उससे छोटा बनाएंगे या फिर आप तीन घर घटा कर पर बना सकते हैं और देखें यहां इसे जोइन कर लेंगे उसके बाद हम फिर से चैनलेंगे दूरी के हिसाब से जितने दूरी पर आपको टाकना हो उतनी दूरी पर हमें से जोइन करेंगे दिखें एक पैपिंग में छोड़ कर दोसे पैपिंग में कर जोएंगे उसके बाद हम इसमें फिर सेम उसी तरह छोटी छोटी गुल्य बनाएंगे तो इसमें हम फिर दो घर घटा कर गुल्य बनाएंगे जितना बनेगा दस घर इसमें बनेगा तो सब में घर घटते हुए बनेगा तो आप चाहे तो किसी में 2-3 घर घटा सकते हैं किसी में 4 आप अपने हिसाथ से जितनी दूरी पे रखना चाहते हो बड़ दो घटाएंगे तो ज्यादा बेटर होगा इसी तरह हमें इसे भी बुन कर लाना है और इसे भी जोइन करना है सेम इसी तरह से जैसे मैंने इस में किया तो देखें इस टाइब से हमारा बन चुका है एक, दू, तेन, तो, तेन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, और ये लास्ट दस मा बन रहा है तो लास्ट जब हम बनाएंगे, दोस्तो तो एक ख्याल रखना है कि जितनी ये पट्टी की मतलब जो भी बनाए लंबाई है उतनी ही लंबाई करके हम इसे बांधेंगे, ज्यादा बड़ा नहीं और नहीं ज्यादा छोटा उतने लंबाई करके हम यहां पर इसे लास्ट में यही ध्यान देना है बांद लेंगे लिखे इस तरह से यह हमारा बन चुका है यह टूटल अब हमारा तयार हो चुका है अब हम इसे जॉइन करेंगे लिखे इस टाइप से तो आप भी असानी से इतने स्टेप्स को कर लिजेगा और अगर आपको यह मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक और सेर भी चुरूर कीजेगा तो देखे इस टाइप से यह बन गया हमारा अब भी चुका अब हम इसे जॉइन करना सिखेंगे किस टाइप से जैसे इस टीन तैयार है बनना करना है तो सबसे पहले हम ध्यान यह देना है जो हमने पहले 42 बनाया था उससे सीधा करके और इसका जो बीचो बीचो का उसमें हमें उनको गाथना है जैसे कि इसका बीच हुआ तो हम यहां से ज्वाइन करेंगे तो पहले हम फंदा बना लेते हैं कि यहां से हम भीचो बीची से बांथ लेंगे स्टेप से बांध लेंगे और उसके बाद यहां से हम दो चैन लेंगे एक और डबल क्रोशिय करेंगे फिर दो इसके बाद हम छे चैन लेंगे दो ले लिया तेन चार पांच इस टाइप से हम chyba छे चैन लेना है और फिर जो सेकेंड लरी है उस लरी में हमें इसी टाइप से बीचो बीच में गात ना है जैसे इसका जो बीच है से मुसीतर से हमें बीचो बीच बांथ लेना है और दो चैन लेंगे इसमें से दो फंदा निकालेंगे और बांधलेंगे फिर चेन लेंगे तीन चार पान्ञ छे और फिर हम जो इसके बाद वाली लड़ी उसे भी बीचो-बीच करके इसी तरह से हम बान लेंगे फिर दो फंदा लेंगे और छे चैन लेंगे और सेम इसी तरह से हमें टूटल जितना दस हमने लड़ी लिया है तो हम दसों को इसी टाइप से जॉइन कर लेंगे तो देखे इस टाइप से मैंने कर लिया है अब हम इसे क्या करेंगे जो इसका मेन भी बना हुआ है जो भी बना हुआ हमें इसमें इसे जॉइन करना है जो भी है जो कोना इसका निकला हुआ उस कोने में सबरहेड में सब्सक्राइब है कि 10 दो आप कि अच्छे कि अ EPA यहां से । रहले हैं छोगड़OW ाफ मुआ है कि आप में यहां से क्या करएंगे नया स्टेप् देख से यहां से एम अब गोला करना एंए chodziर हम बांध लेता इसे अच्छे से हुसके बाद हमें से स्टैप से घुमा कर और जो हमने दो फंदा लिया था उस दोनों फंदे के बीच से लेना है चैन में एक फंदा जो है लेना है लेके स्टैप से लेके लेना है लेना है ले लेके से लेके लेका, थासरी घुचर रीची से लेके संही से स्टैप्स schेंग स्टनुत्तों Tan झाल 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 जो पहला हमने बनाया था गोला हमें इसमें इसे जोइन कर लेना है साइट से थोरा सा लेकर उसके बाद तब हम यहां से लेना स्टार्ट करेंगे और फिर लाकर हमें इस साइट जोइन कर लेंगे तो देखिए और आप समझे करएंगे झाल झाल करएंग shortages छ centrी झाल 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 हमें झाल झाल तो देखें यह भी हमारा गोला हो चुका है अब हम इसे पहले जो गोला ही पना है तो उसमें थोरा सा उन लेंगे और इसे बांत लेंगे और फिर पिर सेम उसी तरह हम इसे पीछे पलट लेंगे चैन को और हमें चैन ले लेना है कुछ और फिर उसी तरह हम थोरा सा उन पकरेंगे और इसे बांत लेंगे फिर हम कुछ चैन पकरेंगे और इसे बांद लेंगे थोरी से दूरी पर और इसे तरह करते हैं, जो सीधा है, इसका दो तेन लेयर मीं पहुँंच़ाएंगा वहां जिसे फिरन सेकेंड स्टेप में जाएंगे इससे क्या होगा एक ही साथ हमारा टोटल लेयर जो है वो तयार होता चला जाएगा और यहां पर देखिये इस तरह से हम यहां बांद लेंगे से देखे जो यह है इसे हम यहाँ स्टैप से बांध लेंगे जिसका बिचो बिच है स्टैप से और सेम जो प्रोसेस मैंने आप भी बताए सेम उसी प्रोसेस से हमें टोटल बनाना है अगर आपको समझ में ना आया तो वीडियो को रिपीट करके देखेंगे तो फिर आप समझ ज तो हम इसमें कर लेंगे 10 तो देख सकते आप इस टाइप से जो हमारा डेट्यू हुआ था ये भी है और इसमें जो मारे डेट्यू है टोटल अब लगभग हमारा इस टेप कम्प्लेट सो चुका है अब हम इसका पाइपिंग करेंगे बैगनी कलर से अब डेट गलर का भी य इसमें हमें अब पैपिंग करना सीखना है तो देखे इस टाइप से हमारा टूटल बन चुका है यह देखे इस टाइप से हमने बना लिया है और यह हमारा इस टाइप से दिखेगा बनने के बाद देखिए इस टाइब से तो हमारा चार खंड तयार हुआ है और हमने पांच भी बनाया था तो चलिए अब नेक्स स्टिप पे चलते तो देखिए इस टाइब से हमने पैपिंग किया हुआ है बैगनी कलट से कि देखिए इसमें पैपिंग करके तो देखिये मैं यहां से बांख से अपिटिए और यहां से करना हैısaking शीप यहां से यहां से बांख लेंगे पहले हो है इसके बाद हम यह पर चैन लेना अ कि 3 चार चैन लेंगे यह 5 चैनल यह फिर थोड़ी से दूरी पियमें ज्चान कर देनाै रहा है ऐकल कॉल यह बर में इसom देना है धिक इस घ्ले पह люблю अ फिर हम चार या पांच चैन लेंगे या छे चैन लेंगे और फिर थोड़ी से दुरी पे हम इसे बांद लेंगे और इसका गोलाई है दोस्तों गोल हमने बनाया तो इसे पूरे बैंगने को हम गोल करते हुए जाएंगे यह देखे इस टेप से यह गोल है तो फिर हम यहाँ पर आएंगे और इसे इस टेप से बांदेंगे तो दोस्तों आप देखे और समझे इसे यहाँ पर देखे अच्छे से समझेगा तो आप असाने से इस डिसाइन को बना पाईएगा इस टाइप से यहाँ पर गोल कर लेंगे इस के परा गोल करने के बाद यहाँ पर इसे जॉइन कर देऊंगे इस टेप से इसके बाद हम इसे पलट लेंगे जिस टाइप से हमने गोल करने के बाद दूसरे घर में जाने के लिए इसे पीछे से थुरा-थुरा उन लेकर हम वहां तक गय थे उसी टाइप से हम यहां भी बांध लेंगे तो रहा साओन में फसा लेना इसे बांध लेना तो दिखे इस टाइप से में यहां पर साइड में हमें आ जाना और फिर अब यहां से से केंड लेयर स्टार्ट करेंगे तो देखियो और आप समझें और साइब में हम प्यु Figär16 को में हम दित्सक्तार्ट करें गय झाल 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 झाल